नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल प्लस ब्लॉग भभुधानय.blogspot.com में स्वाविद है आज हमारा चो टॉपिक है वो लास्ट येर जो ठारा जून 2016 को एक्जाम हुआ था कंप्यूटर टीचर का एक्जाट पीटी लेवल उसके जो कोशन्स हैं हम भी उसमें आट दस कोशन्स आप सभी के लिए यहाँ पे रखे हैं बट वीडियो के लास्ट में आपको इसी पोस्त में जितने भी एक्जाम का कोशन्स रहे थे लाश्ट टाइम 60 कोशन्स के प्रॉक् आट आप जो हमें फर्स्ट टाइम व्यू कर रहे हैं यूट्यूब चैनल प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमें सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन में क्लिक करना ना भूलेगा क्योंकि अगर आप बेल क्लिक करेंगे तो आपको हमारी तो फर्स्ट क्वेशन था डाश इस नॉट एपलाइग इन अ प्यराग्राफ फॉर्मेटिंग इस में से कौन सा ओप्षेंस नहीं अप्लाइग किया जाता तो फोंट स्टाइल है जो वह नहीं अप्लाइग जाता नेक्स्ट क्वेशन डैश वन एंट्री कंट्रोल लूप तो वह फॉर लूप है। Slideshow can be stopped by pressing dash की escape आप सबी को पाता है यह हम प्रेजेंटेशन के टाइम यूज़ करते हैं dash symbol यानि कॉश्यो मार्क शॉब डैश ऑपरेटर कंडिशनल Transmission medium is used in local area network is coaxial cable Local area network में जो transmission medium है वह coaxial cables होती है which is not work in operating system तो वो विरस पर्ट तो विरस पर्टेंटर यूज़ विरस पर्टेंटर फिरस्रॉट को A constructor with no argument is default Dash attribute tells the URL of the document that you want to link HRES processing of all elements in the array one by one, transversal dash symbol is used to vary the every column of the table, star in ms words, what is the shortcut of goto command to f5, functional key f5 the wrapping up of data function into single unit is called encapsulation which generation computer fully based on artificial intelligence? toh 5th generation computer AI is prepared example of full-deplex system is a telephone or half-deplex walkie-talkie interlinking means linking different documents HTTP is combination of FTP and SMTP dash is a universal gate, NAND gate but nor gate bhi hota hai मैं यह आपे note लिगा है आप पढ़ ले न the dash data type tells the set of empty values void by default zero value next question तो यह कुछ question थे but मैं आपको बता देता हूँ अगर आपको सभी question जो last year exam में आये थे वो चाहिए तो आप यहाँ पे click कर सकते हैं आपको पूरी PDF file मिल जाएगी इसके इलावा आपको उसके answer की भी चाहिए तो आप यहाँ पे click कर सकते हैं answer की भी मिल जाएगी तो मैंने इसमें कोशिश किए आपको सारा exam last year का देने की और अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज आप हमें comment जरूर कीजिएगा और अगर आपको फिर भी कुई कमी पेशी लगी हो तो आप उसके लिए भी हमें तमई कर सकते हैं अभी की लेते ही हैं कुछ और नया लेकर आएंगे धन्यवाद